जी मनोज जी आप से मैं एक चीज और समझना चाहरा हूं इसलिए मैं पूछ रहा हूं कि यह डिरेक्ली नहीं होता है यह तो है कि हर दर्वाजे पर पुलिस नहीं खड़ी हो सकती है हर रेस्टेंट पर लेकिन पुलिस उसके बाद कारवाई कितनी जल्दी से करती है उस पर दिखाए उस पर लॉइन और जो है उस पर डिपेंड करता है दूसरा जो पुलिटकल सम्रक्षाण की बात है कोई मुक्पंत्र कोई यह जाके नहीं कहता है कि इस तरह का लेकिन उत्तर प्रदेश की बात में करूँआ अगर चिन्मया नंग जो एक रेप के आरूपी है और उनके रेप के केस को अगर वापस करने के लिए सरकार वो करती है तो इंडिरेक्ली तो सेलक्षन दे रही है अगर कुलदीव सें पर तो यह संद्ट तो दे रही हुआ तो मैंनो सिंग साब मैं जरा आप से समझना चाह रहा हूं क्या इस जो बात सुभाज जी ने कहीं क्या माबाप इससे बिलकुल बड़ी हो जाते हैं कि हार भई हमसे को मतलब नहीं लड़के ने क्या लड़के को सजा दीजे बनोज जी देखिए एक बात तो यह है कि सर्मा जी जो बाते का रहे थे एक तो मैं उसे एकदम इतफाक नहीं रखता और वो समझ में नहीं आ रहा था कि वो कहाना क्या चाहते हैं कि इसमें कभी वो का रहे थे कोई वी आईपी नहीं आता है वो कुंत्री जिम्मदार नहीं है और यह स से शुरू बात करता हूं कि जब आप को कोई सत्ता जो सरकार में बैठे हुए लोग हैं जब बलातकारियों को यह को सजा माफ करके रिया कर देते हैं जो गुजरात में हुआ बिल्किस बानों के साथ फिर आप जब उन्नाओं की घटना होती है और दूसरे राज्यों में भ पाद यह साथ तोर पर कहा जा सकता है और पहले भी बहुत सारी ऐसी घटना है हुई है जिसमें राजनितिक अगर इन्वाल रहते हैं तो वहां सत्ता तंत्र हम लोग देखते हैं कि वह पंगू रहता है वह काम नहीं करता आप आप देखिए कि पुलकित आरे के मामले में क् कि वह अवैद है वह कैसे चला था इसके बारे में वहां को कार खाने के नाम से वह जमीन थी और उस पर वह रिशाट चला है पहली बात वह पांच दिन तक वह राजस यह पत्वारी के पास रहा मामला और उसको रेगुलर पुलिस के यां ट्रांसफर नहीं किया गया और उस उन कमरों को ही निशाना बना रहा है जो वह किता बंडारी का जो कमरा था फिर जिस बात आ रही है कि जो बी आई पी जिस के लिए दवाव बनाया जा रहा था उस कमरे को जो सब यह जो जो जांच के दारे में थे उनी को आपने बुल्डोज करने के नाम पर आपने उन सब क नश्ट किया यानि कि साच से चिपाने का भी काम किया तो यह तो साब दिख रहा है कि उत्राखंड की सरकार एक पर इस माबले में पुरी तरह से चुप है जब जनता सड़क पर आई है और उन्होंने दवाव बनाया है तब आपने करवाई की लेकिन वो करवाई के नाम पर है पुलीस है और दूसरे लोग है वह सर अन्ट तक करवाईया सब्सूंदे के दारे में हैं और आवीद सब्सूंदे के दारे मेंस दूसरी बात है कि जो आप इस तरह के बिएदन आ रहा है 서울 अपर पर बहु कर रहे हुए भी सरमा जी स्रमा क sucre की बात कर रहे तो ऑभा तो आरेशेस के जो जिनों ने लिखा है लेकिंद लगभग उसी तरह से कि यह भी जिम्हदाद नहीं है ओ भी जिम्हदाद नहीं है हर जगा पुलिस खड़ी नहीं रह सकती यह सब क्या है यह कि डारेक्ट रूप से उसी चीज को कह रहे हैं तो यह एक मानसिक्ता भी है कि अगर जो जो लोग चुप रहे इस घटना पर एक इतनी बड़ी घटना पर चुप रहे और आप बोल भी रहे तो किस भासा में बोल रहे हैं तो यह भी एक उसी तरह से एक सरचर देने वाला भी काम होता है कि ऐसे अपरादों को आप प्रतच रूप से जिस तरह सहचर देते हैं यह उस तरह की ही भासा है तो मैं तो इसमें साब तोर पर मानता हूँ कि जो सरकारें जिस तरह से हाल के महिला अपरादों के मावलों में जिस तरह से उनका व्यवार रहा है जिस तरह सो रियक्ट करती रही है यह उस तरह क्या ही नतीजा है कि इसमे पैदा होता है कि अपने रिशार्ट में काम करने वाली लड़की को गलत कार के लिए मजबूर करे दबाव बनाए और नौ माने तो उसकी हत्या करके नहर बैसे दे और फिर बड़े सीने से बड़े उससे होते हुए कि मेरे उपर कोई कारवाई नहीं होगी खुद वही जाके बताए कि लड़की गायब है तो यह उसी से सहास पैदा होता है जब समाज के कुछ तबका कुछ लोग खास विचारधारा के लोग इस तरह के घटनाओं को संचर देते हैं सत्ता में बैठे लोग चुप रहते हैं और इस तरह के जो कारवाईयां करते हैं उनको बचाने का क करूंगा जो लोग शड़क पो उतरे और आज भी आंदोलन कर रहे हैं उन लोगों को भी मैं पदाए दूंगा कि वो लोग उन्हेंने आंदोलन से यह दवाव पैदा किया और अंकरता भंडारी के नियाए के लिए आज भी लग रहा है जे मैं विजवाई सब आप से माफी मांगते हुए जड़ा मनोज सिंगी से पहले बात कर ले रहा हूं उनको कहीं निकलना था तो वो रुके थे मनोज आप से पहले कर ले रहा हूं जिससे आप को लेट ना हो एक हमारे दर्शक का प्रश्न है मनोज वो कह रहा है कि वेर डाज पॉलिटिशन गेट सो मच करेज लेकिन मेरा उससे आगे भी एक प्रश्ण है, जब दो तरह के crime माने जाते थे, एक criminal offense होता था कि मैं आप आए, हो सकता है कि मैं ही आपके घर के सामने जा रहा हूँ, कुछ ऐसी बात हो जाए, आपको मेरा अच्छा न लगे, आप मुझे दो थपड मारी है, मैं आपको दो की सजा ज्यादा कड़ी होती है, और moral offense वालों को फिर चनाव नहीं लगने का पर रोक लगती है, इन सब पर लगती है, तो ये दोनों, एक तो हमारे उनका कि where does a politician get so much courage, politician इस तरह के परवारों को ये हिम्मत कहां से आती है, और दूसरा, अब moral crime का कोई मतलब ही नहीं रह गय अब एक बात देखिए कि जब मोदी जी जब 2014 में जब campaign कर रहे थे, तो उन्होंने एक बात उठाई थी कि जो हमारे परलियमेंट में और विदान सबाओं में जो अपरादिक पिष्टभून के जो नेता अलों है, उनके खिलाब करवाई के लिए और उनको सजा दिलाने के लिए उपी से इस प्रयास करेंगे, और ये बहुत बड़ा मुद्दा उन्होंने बनाया था, और उसका क्या हुआ, आज उनके दूसरी बार वो सत्ता में है, और जो आप हर बार चुनाओं होता है, जब विदान सबाओं के चुनाओं होते हैं, और लोग सबाओं के चुना और जब विशेश अदालते भी गठित हो गएं, MPMLA के लिए, आप देखिए, गठित हुई है कि नहीं, UP में भी काम कर रही हो अदालते, और दूसरे राज़ों में काम भी कर रही हैं, वो किस तरह से काम हो रहा हैं वहाँ पे, और जब खुद ही अपने खिलाफ, मुक्वं कर रही हैं, और जो दूसरे लोग हैं, वो सब करफ्ट हैं, और दोसी हैं, यही तो यह राजनीतिक कल्चर है, इस समय अभी जो रिपोर्टे आई, कि ED और CBI ने कितने लोंपा करवाई की है, पिछले कुछ वर्सों में, तो उसमें तो सत्ता पच्च के कोई ही नहीं, एक द पाकी तो सब विपच्च के लोग हैं, यह राजनीतिक कल्चर यही है, कि हम कुछ भी करें, हमारी अब तो पहले यह था कि चली हमारे किसी सत्ता पर से जुड़ावा कोई व्यक्ती, किसी घटना में, अपराद में सामिल पाया जाता था, तो लोग उससे अलगा भी लेते थ एक दोर था कि उससे अपने को अलग कर लेते थे और ठीक है, लेकिन उससे भी ज्यादा मामला आगे बढ़ गया है, कि हम अमारी सत्ता है, तो हमारे राज में अगर कोई अपराद होता है, तो उसको भी दबा दिया जाए, जिससे की स्टेट को यह लगे कि आपके स्टेट म क्या थी, उसमें तो यही कोशिश की गई न, कि यह पूरी घटना को ही दबा की खतम कर दिया जाए, जिससे यह पता चले, कि हमारे राज में तो इस तरह के अपराद हो यह नहीं रहे हैं, और वो सब दूसरी चीजे हैं, तो यह प्रवित्तियां ज्यादा बढ़ी हैं, कि अपने राज में जो अपराद हैं, जो गलत चीजें हो रही हैं, उनको छुपाने की, दबाने की, और जो अगर अपने मनुनकूल राजनीत के, अपने जो राजनीत के, जो आपकी विज़ादारा है, जिस तरह की राजनीत आप कर रहे हैं, उसके अगर अनुकूल कोई घट करते हैं मुझे तो आज बड़ा अच्छा एक दिस मनवंजक दिस से है कि हमारे जो ग्री राजमंत्री आज वो बयान दे रहे थे कि अपया फाई पर और तेजी से कारवाई होगी वो अपने बारे में उनको आज बोलना था उसकी बरसी भी आने वाली है घटना होई थी तो य ही है हमारे यह विडंबना भी का सकते हैं और उसका एक अच्छा कासा है कि यह मिस्ट्र टेनी जी वो कानून के राज और कौन सा खतरलनाक शंगठन है कौन क्या करता उसके बारे में आज वो बयान दे रहे थे